Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम सिक्स DECEMBER का INDIAN EXPRESS डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like share and subscribe. यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ है, आसाम राइफल्स नागालैंड में काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन में उन्होंने सिविलियंस को इंसर्जेंट समझ लिया और उनके ऊपर फायरिंग कर दी, जिसकी वजह से यहाँ पर चौदह सिविलियंस की जान जा चुकी है। तो पहले तो यहाँ पर छः सिविलियंस के ऊपर गोलियाँ चला दी गई थी, उनको मिस्टेक कर लिया गया था कि ये लोग इंसर्जेंट्स हैं। उसके बाद यहाँ पर और ज़्यादा वॉयलेंस शुरू हुआ, जिसकी वजह से यहाँ पर ओपन फायर कर दिया गया और यहाँ पर लगभग चौदह सिविलियंस की अब तक जान जा चुकी है। तो six civilians said to be workers in a coal mine were killed in an ambush by security forces in an area between Tiru and Oting village in Nagaland Mon district. तो नागालैंड के मोन डिस्ट्रिक्ट में इंसिडेंट हुआ है, जहाँ पर आसाम राइफल्स एक काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन कर रहे थे। तो killing of six six civilians travelling in a vehicle in Nagaland Mon district Saturday is being investigated at the highest level. तो आर्मी ने बोला है कि अब ये जो भी हुआ है इंसिडेंट, इस पे अब इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, एक फेयर प्रोब होगी। यहाँ पर कॉनेक ट्राइब के बारे में बताया गया, तो हम कॉनेक ट्राइब देख लेते हैं। Konyak tribe the last of the head hunters are the largest tribe in Nagaland and a number under three lakh. तो यहाँ पर जो कॉनेक है लार्जेस्ट ट्राइब है नागालैंड की, the last of the head hunters. बाकी इसके बारे में कॉनेक ट्राइब के बारे में एक्सप्रेस नेटवर्क में भी आया, तो वो भी हम एक बार डिस्कस कर लेंगे। बाकी इस न्यूज़ में और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। सेकंड न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे, ahead of polls new idea on the table, bad bank for farm loans. तो यहाँ पर फार्म लोन्स के लिए बेड बैंक की बात की गई है। अब यहाँ पर आपने फार्म वेवर्स के बारे में तो सुना होगा, जब भी यहाँ पर इलेक्शंस आने वाले होते हैं, यहाँ पर जो फार्मर के लोन्स होते हैं उनको वेव ऑफ कर दिया जाता है, तो जिसकी वजह से जो क्रेडिट कल्चर होता है वो ख़राब हो रहा है। तो given how farm loan waivers have become a political tool to alleviate farmer distress, bankers are now pushing for an asset reconstruction company. तो यहाँ पर जो बैंकिंग इंडस्ट्री है उसका ये कहना है कि एआरसी कंपनी होनी चाहिए जो एग्रीकल्चर सेक्टर में बैड लोन्स हैं उनको यहाँ पर डील करने के लिए। तो to improve recovery of bad loans in the agriculture sector, अभी एग्रीकल्चर सेक्टर में बैड लोन्स की रिकवरी के लिए कोई भी सिस्टम नहीं है। तो to improve recovery of bad loans in the agriculture sector, lending bank leading banks have made a pitch for setting up an asset reconstruction company. तो यहाँ पर जो बैंक्स उनका ये कहना है कि एआरसी होना चाहिए यहाँ पर bad loans in the agricultural sector को भी डील करने के लिए। तो एट प्रेजेंट अभी देखा जाए तो कोई भी यहाँ पर मैकेनिज्म नहीं है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को डील करने के लिए इन द फार्म सेक्टर, या तो कोई एक पर्टिकुलर सिंगल लॉ नहीं है। यहाँ पर एग्रीकल्चर स्टेट सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर जो रिकवरी लॉज हैं वो भी वेरी करते हैं from the state to state. अब यहाँ पर रिकवरी लॉज वेरी करते हैं, तो जिसकी वजह से यहाँ पर रिकवरी करने में बैंक्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो agriculture market is scattered in India, उसके अलावा यहाँ पर लॉज भी सारे स्टेट में अलग अलग हैं। तो it was felt there was a single institution ARC. तो यहाँ पर एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी की ज़रूरत है ताकि यहाँ पर जो रिकवरी है, रिकवरी की कॉस्ट है, उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ किया जा सके। यहाँ पर कुछ का ये भी सजेशन था कि यहाँ पर सरफासी एक्ट होना चाहिए, जैसे कि सरफासी एक्ट जैसा कुछ होना चाहिए। अब सरफासी एक्ट में क्या होता था, तो SARFAESI act 2002 securitisation and reconstruction of financial assets and Enforcement of security interest act, तो ये सरफासी की पूरी फुल फॉर्म है। एसेंशियली एम्पावर्स बैंक्स, तो ये जो सरफासी एक्ट है बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को एम्पावर करता था कि जो भी रेसिडेंशियल और कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पर प्लेज किया गया आप उसको ऑक्शन कर सकते हो जो भी लोन है उसको रिकवर करने के लिए। टू डायरेक्टली ऑक्शन रेसिडेंशियल और commercial properties that have been pledged with them to recover loans from the borrowers. तो यहाँ पर जो भी प्रॉपर्टी प्लेज की गई उसको यहाँ पर बेच के जो भी लोन है उसको रिकवर किया जा सकता है। Before this act took effect, तो जब तक ये सरफासी एक्ट नहीं था तो यहाँ पर जो बैंक्स है उसको यहाँ पर सिविल सूट के, सिविल सूट्स की तरफ जाना पड़ता था रिकवर करने के लिए। लेकिन जब यहाँ पर सरफासी एक्ट आ गया तो जिसकी वजह से यहाँ पर जो भी प्रॉपर्टी प्लेज की गई थी वो डायरेक्टली ऑक्शन की जा सकती थी लोन्स को रिकवर करने के लिए। तो यहाँ पर कुछ का ये भी कहना है कि सरफासी एक्ट जैसा कुछ होना चाहिए यहाँ पर फार्म लोन्स को भी रिकवर करने के लिए। मोर मीटिंग्स पर लाइकली, तो यहाँ पर और भी मीटिंग्स होगी, फिर डिस्कशन होगा कि यहाँ पर असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। तो with the government backed A R C having been recently, तो यहाँ पर एक government backed asset reconstruction company बनाई गई है, लेकिन वो इंडस्ट्री के एनपीए को डील करने के लिए बनाई गई है, यहाँ पर फार्म लोन्स के लिए नहीं बनाई गई है। The announcement of farm loan waivers by state, अब यहाँ पर जब भी इलेक्शंस आने वाले होते हैं तो जो स्टेट्स हैं वो क्या करते हैं, वो फार्म लोन को वेव ऑफ कर देते हैं, तो जिसकी वजह से जो क्रेडिट कल्चर है वो डिटोरेट हो रहा है, ख़राब हो रहा है। Ahead of assembly elections in seven states in 2021, there is a concern among banks that NPA may rise in the farm sector. अब यहाँ पर फार्मर्स को भी पता होता है कि इलेक्शंस आ रहे हैं, मोस्ट प्रोबेबली क्या हुआ कि यहाँ पर जो भी लोन्स हैं उनको वेव ऑफ कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से वो लोग खुद भी यहाँ पर जो लोन है वो देना बंद कर देते हैं। तो while genuine hardship could be one reason for delay in repayments, the possibility of waivers also leads to recovery challenges for the banks. तो यहाँ पर फार्मर्स को भी इस बात का अंदाज़ा होता है कि यहाँ पर जो फार्म लोन्स हैं उनको वेव ऑफ किया जा सकता है, जिसकी वजह से वो खुद भी यहाँ पर रीपे करना बंद कर देते हैं। तो ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। इवन एज द परसेंटेज, तो यहाँ पर एनएसओ की सर्वे रिपोर्ट है, situation assessment of agricultural households and land holdings of households in rural India 2019, जिसमें हमें ये पता चला है कि percentage of agricultural households तो यहाँ पर कम हुए हैं, लेकिन जो एवरेज डेट है वो बढ़ा है। तो एवरेज डेट अभी भी बढ़ रहा है। तो यहाँ पर होना चाहिए नहीं होना चाहिए एक asset reconstruction company for farm loans, तो इसके बारे में भी और भी डिस्कशन होगा, इसमें आर्टिकल्स भी आएंगे तो वो हमें पता चल जाएगा जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। Enforcement of provisions on mortgaged farmland is generally done through the revenue recovery act of states. तो यहाँ पर जो भी फार्म लैंड को मॉर्टगेज किया जाता है लोन लेने के लिए, तो उसके बारे में भी यहाँ पर कोई क्लियर लॉस नहीं कि यहाँ पर जो मॉर्टगेज है उसको बेचा जा सकता है नहीं बेचा जा सकता है। फिर सरफासी एक्ट मैंने आपको बता दिया। अगर एनपीए रेशियो देखा जाए तो एग्रीकल्चर सेक्टर का अभी भी एनपीए रेशियो इंडस्ट्री से कम है, तो यहाँ पर NPA ratio for the agriculture sector was at 9.8%, industry का देखा जाए तो 11.3% और सर्विसेज का यहाँ पर 7.5% है। तो ये फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट से पता चलता है और ये फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट आरबीआई निकालता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट यहाँ पर आरबीआई निकालता है। तो यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ हमने डिस्कस कर ली, जिसमें सिर्फ एक कोन्याक ट्राइब इंपॉर्टेंट है, वो आप याद रखना। और यहाँ पर एआरसी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए यहाँ पर फार्म सेक्टर के लिए, तो ये पॉइंट है, इसके बारे में और भी पॉइंट्स हम कलेक्ट करते रहेंगे आगे। ये न्यूज़ हम और डिस्कस कर लेते हैं।
It's been two years since Rourkela was announced as the co-host of the 2023 Hockey World Cup. तो यहाँ पर हॉकी वर्ल्ड कप होगा तो राउरकेला के साथ यहाँ पर भुवनेश्वर है, तो राउरकेला और भुवनेश्वर यहाँ पर को होस्ट करेंगे वर्ल्ड कप जो कि यहाँ पर होने वाला है। बस बाकी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, भुवनेश्वर और राउरकेला बस यही था। बाकी हम आगे चलते हैं। इस पेज पर कुछ भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, यहाँ पर भी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। अब यहाँ पर एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी इंडिया के पास जल्दी होगी, तो जब होगी तब हम देख लेंगे। बाकी बीएसएफ का फॉर्म हुई थी, तो बीएसएफ फॉर्म हुई थी DECEMBER 1 1965 और this was the first time that BSF raising day was celebrated near the India Pakistan border. तो यहाँ पर बीएसएफ का फॉर्म हुई थी तो DECEMBER 1 1965 और इंडिया जल्दी यहाँ पर अपनी एक एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी बना लेगा। ड्रोन से भी अटैक किए जा सकते हैं। बाकी जो नागालैंड के बारे में हमने पढ़ा है ये आर्टिकल उसी पे, तो हम देख लेते हैं। More than a dozen people including a jawan all innocent were killed in Mon district in Nagaland Saturday in what security forces say was a botched up counter insurgency operation. तो यहाँ पर जो काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन था वो बॉच्ड अप हो गया, जिसकी वजह से यहाँ पर सिविलियंस की जान चली गई। उनको मिस्टुक कर लिया गया था कि वो इंसर्जेंट्स हैं। अब असम राइफल्स ने बोला कि वो यहाँ पर फेयर प्रोब कराएँगे। यूनियन होम मिनिस्टर ने भी बोला कि यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन होगी और इन्वेस्टिगेशन यहाँ पर जाँच करेगी। अब free and fair investigation should be held to get to the bottom. यहाँ पर ऑथर का भी कहना है कि फ्री और फेयर इन्वेस्टिगेशन होना बहुत ज़रूरी है। अब ऐसा कुछ होता है तो इसकी वजह से जो लोकल पॉपुलेशन और स्टेट एजेंसीज के बीच में जो ट्रस्ट है वो ब्रीच हो जाता है। वही इस बार भी हुआ है, यहाँ पर जो ट्रस्ट है वो ब्रीच हो गया है। तो Mon incident comes close on the heels of the killing of a commanding officer. अभी कुछ टाइम पहले हमने ये न्यूज़ पढ़ी थी कि एक कमांडिंग ऑफिसर की यहाँ पर जान चली गई है। उसके बाद अभी हम ये केस देख रहे हैं। तो tenuous peace in the region, यहाँ पर जो पीस देखा गया नागालैंड में पिछले कुछ सालों से वो इसी वजह से, क्योंकि यहाँ पर जो भी स्टेक होल्डर्स है वो यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं कि पीस रहे, लेकिन पिछले कुछ टाइम से हम देख रहे हैं जो पीस है वो धीरे धीरे सीज हो रहा है। इसका यहाँ पर हमने देखा कि आसाम राइफल्स में यहाँ पर कुछ जवानों की यहाँ पर डेथ हो गई थी, फिर यहाँ पर ये वाला इंसिडेंट हो गया। तो यहाँ पर जो N S C N Isak Muivah और जो गवर्नमेंट्स के बीच में टॉक्स है वो हॉल्ट हो सकती हैं इस इंसिडेंट के बाद। They need to be extra cautious and sensitive to local communities while doing their job under extreme pressure. तो इमीडिएट अभी क्या टास्क है, तो यहाँ पर जो वॉयलेंस चल रहा है उसको ख़त्म किया जाए। वहाँ पर कर्फ्यू तो लगा दिया गया, लेकिन उसके बाद भी जो भी वॉयलेंस है जल्द से जल्द यहाँ पर बंद किया जाए। इसके अलावा जो भी अकाउंटेबल हैं इसकी वजह से, तो यहाँ पर उनको रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाए, बस यही किया जा सकता है। अब तो जो होना था वो तो हो गया। आगे हम चलते हैं माई राइट टू ब्रीथ। अब यहाँ पर पॉल्यूशन पे ऊपर है कि जो दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब आ गया है। यहाँ पर हम जी ट्वेंटी कंट्रीज से कंपेयर करें तो दिल्ली का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 312 पर है। तो बाकी यहाँ पर बाकी कंट्रीज़ की कैपिटल से कंपेयर किया गया है तो चाइना की जो बीजिंग है वहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 91 है। तो दिल्ली का बहुत ही ज़्यादा मतलब ये है कि हमारे यहाँ पॉल्यूशन, हमारे यहाँ कैपिटल का पॉल्यूशन सबसे ज़्यादा है। तो क्या किया जा सकता है, तो सबसे पहले तो ये बताया गया कि पॉल्यूशन किसकी वजह से सबसे ज़्यादा होता है। तो एनर्जी जनरेशन की वजह से यहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन होता है 44%।
उसके बाद यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कंस्ट्रक्शन की वजह से एटीन परसेंट, एग्रीकल्चर की वजह से फोर्टीन परसेंट, ट्रांसपोर्ट की वजह से thirteen percent, industrial processes and product use की वजह से एट परसेंट और वेस्ट बढ़ने की वजह से थ्री परसेंट। तो ये डेटा तो आप याद ही कर लेना कि किसकी वजह से कितना पोल्यूशन होता है। अब जो कोल है, कोल को एनर्जी, अब कोल से एनर्जी जनरेट ना करके यहाँ पर हम रिन्यूएबल सोर्सेज से एनर्जी जनरेट करने की कोशिश करें तो उसमें हमने एक पंचामृत में एक टारगेट भी दिया है कि 2030 तक हम कोशिश करेंगे जो 50% हमारे एनर्जी जनरेशन है वो रिन्यूएबल सोर्सेज से होना चाहिए। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम तो हमने सॉल्व कर ली एनर्जी जनरेशन वाली। दूसरी प्रॉब्लम ये है जो एग्रीकल्चर सोर्सेज और ये स्टबल बर्निंग की वजह से जो पोल्यूशन होता है उससे कैसे डील किया जाए। तो यहाँ पर एक सोल्यूशन यहाँ पर ऑथर ने दिया है, this would require solar panels to be fixed at a ten feet height with due spacing to let enough sunlight come to the plants for photosynthesis. तो यहाँ पर जो फार्म लैंड्स है उनके ऊपर सोलर पैनल्स लगाने की बात की गई है। तो यहाँ पर सोलर पैनल्स के बीच में थोड़ा गैप भी होना चाहिए ताकि यहाँ पर थोड़ी लाइट आती रहे, जिसकी वजह से यहाँ पर जो क्रॉप्स है वो उसमें फोटोसिंथेसिस हो सके। तो at ten feet height with due spacing to let enough sunlight come to the plants for photosynthesis. फिर यहाँ पर जो सोलर ट्रीज है इससे कुछ यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, तो इसी प्रोसेस को यहाँ पर ऑथर ने सोलर ट्रीज बोला है। तो बेसिकली यह फार्मर्स के लिए थर्ड क्रॉप का काम करेगी। तो यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, यहाँ पर सरप्लस इलेक्ट्रिसिटी को जो फार्मर्स हैं वो ग्रिड को बेच भी सकते हैं, और यहाँ पर अगर सरप्लस इलेक्ट्रिसिटी फार्मर्स बेचेंगे तो उससे यहाँ पर फार्मर्स की इनकम आएगी। तो जो फार्मर्स की इनकम को डबल करना है तो इससे उसमें भी बेनिफिट मिलेगा कि फार्मर्स की जो इनकम है वो डबल हो सकती है अगर फार्मर्स यहाँ पर अपने जो भी फार्म लैंड है उसके ऊपर यहाँ पर सोलर पैनल्स लगाएँ। दूसरी बात की क्या की जा सकती है यहाँ पर, जो व्हीकुलर पोल्यूशन है उसको यहाँ पर टैकल करने के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ मूव होना ज़रूरी है, ग्रीन हाइड्रोजन सेल की तरफ मूव होना ज़रूरी है। तो to tackle vehicular pollution we need a massive drive towards electric vehicles and later towards green hydrogen. अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ मूव तो कर जाएंगे, लेकिन हमारे यहाँ चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़्यादा कमी है, तो चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं, ये हम आर्टिकल नहीं पढ़ेंगे, तेहरान वाइट फ्लैग। तो यहाँ पर जो जे सी पी ओ एग्रीमेंट है उसके बारे में टॉक्स चल रही हैं। तो ऑथर का बेसिकली ये कहना, ईरान भी चाहता है ये जो जे सी पी ओ एग्रीमेंट है ये वापस से आ जाए, लेकिन यहाँ जो इसराइल है उसका ये कहना है कि जो एग्रीमेंट्स उनको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने की ज़रूरत है। तो for now Tel Aviv is pressing its allies, तो तेल अवीव यहाँ पर इसराइल की कैपिटल है, the U S and the U K for a hard line approach to get a longer and stronger agreement. तो यहाँ पर इसराइल का ये कहना है ये जो एग्रीमेंट है जे सी पी ओ इसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने की ज़रूरत है। अब अकॉर्डिंग टू द ऑथर, अगर इस बीच में यहाँ पर ईरान के जो भी ईरान यहाँ पर एनरिचमेंट कर रहा है, यूरेनियम को ग्रो कर रहा है, तो अगर ऐसी किसी भी फैसिलिटी पर अटैक हो जाता है तो यहाँ पर जो भी ये बातचीत चल रही पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। But if the negotiations prolong and Iran stockpile of highly enriched uranium grows, any sabotage attacks on Iran nuclear facilities will likely sabotage the talks at Vienna. तो यहाँ पर इसराइल हो सकता है कोई अटैक ना करे, लेकिन अगर इस बीच में इसराइल किसी भी न्यूक्लियर फैसिलिटी पर अटैक कर देता है ईरान की, तो उसकी वजह से जो जे सी पी ओ एग्रीमेंट है ये पूरा खत्म हो सकता है। अब रीसेटिंग पुतिन्स रेड कारपेट, तो रशिया के प्रेसिडेंट इंडिया को विजिट करने वाले हैं। तो as prime minister Narendra Modi and the visiting Russian president Vladimir Putin try to reset the relationship. अब यहाँ पर बायलेटरल समिट है, दो लिमिटेशन यहाँ पर बताइए। पहली लिमिटेशन ये है कि अभी भी यहाँ पर रशिया और वेस्ट के बीच में कन्फ्लिक्ट चल रहा है। तो यहाँ पर आपको मैंने बताया था रशिया ने अपनी यहाँ पर जो ट्रूप्स हैं उनको डिप्लॉय कर दिया है यूक्रेन बॉर्डर के आसपास, ठीक है। तो वेस्ट इसके अगेंस्ट है। दूसरी बात, इंडिया और रशिया में जो कमर्शियल रिलेशनशिप है वो इतना अच्छा नहीं है। अगर इंडिया और रशिया में देखें तो सिर्फ दस बिलियन डॉलर का ट्रेड होता है, जहाँ पर रशिया और चाइना में सौ बिलियन डॉलर का ट्रेड होता है। तो एक प्रॉब्लम तो हमने देख ली क्रेमलिन और वेस्ट की। दूसरी प्रॉब्लम हमने देख ली जो इंडिया और रशिया उसके कमर्शियल रिलेशन इतने ज़्यादा अच्छे नहीं है। If Delhi's love affair with Washington has never been as as intense as it is today, तो जो इंडिया है वो यहाँ पर यूएसए की तरफ इंक्लाइंड है और जो यहाँ पर चाइना रशिया है वो चाइना की तरफ इंक्लाइंड है। तो ये जो इंक्लिनेशन है हमें नॉर्मल लगता अगर इंडिया चाइना के रिलेशंस अच्छे होते और यहाँ पर यूएसए और रशिया के रिलेशंस अच्छे होते, लेकिन यूएसए और रशिया के रिलेशंस भी अच्छे नहीं और यहाँ पर इंडिया चाइना के रिलेशंस भी अच्छे नहीं है। तो this would not have mattered if Russia had a sensible relationship with America, और यहाँ पर सिमिलरली इंडिया और चाइना के जो रिलेशंस होते हैं वो भी ठीक होते, लेकिन ऐसा नहीं है, जिसकी वजह से ये बहुत फ़र्क पड़ता है कि कौन सा कंट्री किसकी तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड है। इसके अलावा यहाँ पर टू प्लस टू का फॉर्मेट भी शुरू किया जा रहा है। तो टू प्लस टू फॉर्मेट में यहाँ पर फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर की यहाँ पर मीटिंग होगी। तो Monday summit will see the institution of a new two plus two mechanism that brings the foreign and defence ministers from both sides into a single forum. तो इससे पहले जो इंडिया है वो टू प्लस टू फॉर्मेट में मीटिंग सिर्फ यहाँ पर यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ करता है, लेकिन अब रशिया के साथ भी यहाँ पर टू प्लस टू फॉर्मेट में मीटिंग होगी। और क्या हो सकता है यहाँ पर बायलेटरल समिट में, तो यहाँ पर ten year defence pact sign हो सकता है दोनों कंट्रीज के बीच में, म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट साइन हो सकता है। तो two leaders are also expected to preside over the signing of an agreement on mutual logistic support. तो यहाँ पर टेन ईयर डिफेंस पैक्ट, दूसरा यहाँ पर mutual logistic support. Russia is pleased. अब यहाँ पर एस फोर हंड्रेड डील है, तो एस फोर हंड्रेड डील इंडिया ने आगे बढ़ाई, जबकि यहाँ पर यूएसए कह रहा था कि हम काटसा के अंदर यहाँ पर इंडिया के ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे, लेकिन उसके बाद भी हम एस फोर हंड्रेड डील को लेकर आगे बढ़े। तो Russia is pleased that S four hundred missile sale has gone through despite strong US opposition. तो यहाँ पर यूएस ने अपोज किया कि नहीं काटसा, कि हम काटसा के अंदर आपके ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे और आप रशिया से ट्रेड करोगे, लेकिन उसके बाद भी हमने रशिया के साथ ट्रेड की, क्योंकि बेसिकली हमारा ये कहना था कि हमारी जो भी फॉरेन पॉलिसी है वो किसी कंट्री के बेसिस में यहाँ पर अफेक्ट नहीं होती है। For now Delhi has certainly dodged the US sanctions on the purchase of S four hundred missile, और अब तो एस फोर हंड्रेड की यहाँ पर डिलीवरी शुरू भी हो गई और यहाँ पर यूएस ने कोई भी सैंक्शंस नहीं लगाए हैं। But India's deepening defence ties with Russia will continue to raise political eyebrows in Washington and Beijing. Delhi remains wary of the growing military partnership between Russia and China. अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर जो अमेरिका है वो भी अब रशिया से बातचीत करने की कोशिश कर रहा है। तो in Washington the Biden administration recognises the importance of ending the permanent crisis in US Russia relationship. तो यूएस और जो रशिया की परमानेंट क्राइसिस है उसके यहाँ पर जो प्रेसिडेंट बाइडन है वो सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उनको ये पता है कि अगर हमें चाइना को काउंटर करना है तो रशिया के साथ टाइज इंप्रूव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो President Biden however has begun a new effort to improve ties with Russia. तो यहाँ पर जो बाइडन है वो रशिया के साथ टाइज इंप्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं।
इसके अलावा यहाँ पर जो बाइडन है वो यहाँ पर पुतिन के साथ मीटिंग भी करेंगे। तो after four years of intense hostility from the Democratic Party, Biden offered respect for Russia. तो यहाँ पर जो बाइडन है, ऐसा सिग्नल आ रहा है, Biden signalled his willingness to treat it as great power. तो यहाँ पर जो बाइडन वो रशिया को ग्रेट पावर ट्रीट करने के लिए तैयार हैं। तो इससे हमें ये पता चला जो यूएस है वो भी कोशिश कर रहा है कि रशिया के साथ यूएस के रिलेशनशिप ठीक ठाक हो सके। तो Biden administration which is focused on winning the intensifying strategic competition with China, तो यहाँ पर अगर चाइना को काउंटर करना है तो यूएस को ये बात समझ आ रही है कि रशिया से हमें बात करनी पड़ेगी। If the Geneva summit between Biden and Putin, तो यहाँ पर जो जेनेवा समिट होने वाली है प्रेसिडेंट बाइडन और प्रेसिडेंट पुतिन के बीच में, तो हो सकता है कि इसमें कुछ डील निकल कर आए और यहाँ पर जो भी दो कंट्रीज के बीच में परमानेंट क्राइसिस है वो थोड़ी सॉल्व हो सके। Where India and Russia have greater freedom in the economic domain, जो इंडिया और रशिया है इकोनॉमिक डोमेन में तो दोनों कंट्रीज के पास फ्रीडम है, लेकिन तब भी हम इस फ्रीडम का फ़ायदा नहीं उठा पाए। अगर हम देखें तो यहाँ पर जो इंडिया और रशिया का ट्रेड है वो सिर्फ टेन बिलियन डॉलर का है। तो India Russia annual trade in goods is stuck at about ten billion dollars. वहीं पर हम देखें चाइना और रशिया का ट्रेड कितना है तो हंड्रेड बिलियन डॉलर्स का। इंडिया और चाइना का ट्रेड कितना हंड्रेड बिलियन डॉलर्स का। इंडिया और यूएस का ट्रेड कितना हंड्रेड बिलियन डॉलर्स का। तो यहाँ पर जो रशिया और इंडिया का ट्रेड है वो क्यों कम है, उसको भी यहाँ पर बढ़ाने की जरूरत है। तो despite political tension India China trade continues to grow. India की टेंशन है पर चाइना के साथ भी चल रहा है, लेकिन उसके बाद भी इंडिया और चाइना का ट्रेड है वो लगातार बढ़ रहा है, तो इंडिया और जो रशिया का ट्रेड है वो क्यों नहीं बढ़ पा रहा है? तो प्रॉब्लम यहाँ पर गवर्नमेंट के लेवल पर नहीं है, प्रॉब्लम यहाँ पर बिजनेस एलिट्स के लेवल पर भी है। जो रशियन के बिजनेस एलिट्स हैं वो बेसिकली यहाँ पर यूरोप और चाइना पे फोकस करते हैं, और जो इंडियन के कॉर्पोरेशन वो यहाँ पर अमेरिका और चाइना के ऊपर फोकस करते हैं, तो वो लोग यहाँ पर रशिया के ऊपर फोकस कर ही नहीं रहे हैं। अब जो रशिया है वो यहाँ पर चाइना की तरफ क्यों जा रहा है, तो उसके बहुत सारे रीजन दिए गए। पहला ये कि रशिया का यहाँ पर यूएस के साथ कन्फ्लिक्ट चल रहा है, यूएस ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा रखे हैं, यूरोप ने यहाँ पर सैंक्शंस लगा रखे हैं, जापान के साथ भी रशिया की कुछ टाइज अच्छे नहीं है, जिसकी वजह से रशिया जो है वो फोर्स हो चुका है वो बीजिंग की तरफ मूव करे। बट मॉस्को नोज, अब मॉस्को को भी ये पता है कि सिर्फ एक कंट्री के ऊपर डिपेंड होकर कुछ नहीं हो सकता, इसीलिए यहाँ पर रशिया के लिए इंडिया बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। But Moscow knows the dangers of relying solely on a neighbour, तो मॉस्को को भी पता है अगर वो बीजिंग के ऊपर सिर्फ रिलाई करेगा, जो कि यहाँ पर सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी है, फिफ्टीन ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी, और यहाँ पर जो चाइना है वो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव और असर्टिव नेशन है। तो while resetting Russia's relationship with the West is hard, sustaining the traditional partnership, तो रशिया को भी पता है कि इंडिया के साथ रिलेशनशिप कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिर्फ वो चाइना के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकता है। तो Russia knows India's strategic cooperation with the US, Russia को भी पता है कि यूएस के साथ हम स्ट्रैटेजिक कोऑपरेट करेंगे क्योंकि हमें चाइना को काउंटर करना है। हमें भी पता है जो रशिया है उसके ऊपर यहाँ पर वेस्ट ने सैंक्शंस लगा रखे हैं, तो रशिया भी यहाँ पर बीजिंग की तरफ जाएगा। तो ये तो एक अनकंफर्टेबल ट्रूथ है जिसके साथ यहाँ पर सारे कंट्रीज को रहने की ज़रूरत है। लेकिन दूसरी बात यह है कि हम यहाँ पर कमर्शियल टाइज, टाइज को इंप्रूव कर सकते हैं। तो but Delhi and Moscow have no reason to be satisfied with the poor state of the commercial ties. तो यहाँ पर जो दस बिलियन डॉलर का ट्रेड है उसको बढ़ाने की ज़रूरत है।
इस आर्टिकल में कुछ खास नहीं बताया गया लीडर्स फॉर कॉप 27। अब यहाँ पर जो कॉप 26 की समिट हुई है ग्लासगो समिट में, उसमें 90% ऑफ the world ने कमिट किया कि net carbon zero, net zero carbon की तरफ मूव करेंगे। 23 कंट्रीज़ ने बोला है कि वो फॉसिल फ्यूल्स की फाइनेंसिंग को बंद करेंगे by the end of 2022। 100 countries ने बोला है कि वो डिफॉरेस्टेशन को एंड करेंगे, जिसमें इंडिया ने साइन नहीं किया था ये डिफॉरेस्टेशन वाले प्लेज को। The earlier pledge by the developed, अब यहाँ पर डेवलप्ड वर्ल्ड ने बोला था कि यहाँ पर 100 बिलियन डॉलर देंगे, लेकिन डेवलप्ड वर्ल्ड ने सिर्फ यहाँ पर 346 मिलियन डॉलर दिए हैं। तो क्लाइमेट फाइनेंसिंग में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं हुआ कॉप 26 में। ये सब कुछ हम बहुत बार पढ़ चुके हैं कॉप 26 की क्या फाइंडिंग्स रही हैं। अब यहाँ पर ये जो भी कंट्रीज़ ने अपने बाइंडिंग कमिटमेंट्स दिए, नॉन बाइंडिंग कमिटमेंट्स दिए, अगर ये कुछ भी नहीं होता तो जो टेम्परेचर है वो 2100 तक 4.1 से लेकर 4.8 डिग्री सेल्सियस तक राइज कर जाएगा। लेकिन यहाँ पर कुछ कमिटमेंट्स कंट्रीज़ ने दिए और कंट्रीज़ उन कमिटमेंट्स के लिए कुछ कर भी रहे हैं। तो अगर non binding nationally determined commitments को भी फुलफिल किया जाता है तो टेम्परेचर सिर्फ 2.4 डिग्री सेल्सियस तक राइज करेगा। और यहाँ पर अगर बाइंडिंग कमिटमेंट्स को भी इंक्लूड कर लिया जाता है तो टेम्परेचर सिर्फ 1.8 या 2.1 डिग्री सेल्सियस तक राइज करेगा। अब क्या किया जा सकता है, तो ट्रांसपोर्ट को इलेक्ट्रीफाई किया जा सकता है, मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ मूव होने की ज़रूरत है। डीकार्बोनाइजेशन ऑफ द ग्रिड मतलब ये है कि यहाँ पर फॉसिल फ्यूल से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट नहीं करना है, यहाँ पर सोलर और विंड से यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने की कोशिश करनी है। नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइजर्स नहीं यूज़ करने हैं। इसके अलावा नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइजर की वजह से, इसके अलावा यहाँ पर पैडी कल्टीवेशन की वजह से यहाँ पर जो मीथेन इमिशंस होते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड इमिशंस होते हैं, वो ना हो। नेचर को प्रोटेक्ट करना है, डिफॉरेस्टेशन नहीं करना है, इंडस्ट्री को क्लीन अप करना है। तो ऐसे कुछ स्टेप्स लेने की ज़रूरत है ताकि यहाँ पर जो क्लाइमेट चेंज है उसको टैकल किया जा सके। अब यहाँ पर रशियन प्रेसिडेंट इंडिया आ रहे हैं, तो ये तो मैंने आपको बता दिया। इससे पहले आर आई सी समिट में इंडिया और रशिया होते हैं, इसके अलावा ब्रिक्स समिट में इंडिया और रशिया होते हैं, एस सी ओ समिट में इंडिया और रशिया होते हैं। तो यहाँ पर और भी फ्रेमवर्क है जिसमें इंडिया और रशिया बातचीत करते हैं, लेकिन यहाँ पर पहली बार बाइलेटरल समिट हो रही है इस साल की। तो new format the 2+2 ministerial meeting between the foreign and defence minister. तो ये मैंने आपको बता दिया कि इंडिया और रशिया में भी 2+2 मिनिस्टेरियल मीटिंग होगी, जो इससे पहले सिर्फ यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ होती थी। तो so far India has 2+2 ministerial formats with only the Quad country. तो इससे पहले 2+2 फॉर्मेट जो है इंडिया का सिर्फ यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया का भी था, लेकिन अब इसमें रशिया भी इंक्लूड हो चुका है। अब इससे पहले आरआईसी में मीटिंग जब हुई तो आरआईसी की मीटिंग में किसी भी टेररिस्ट एंटिटी की बात नहीं की गई। Well there is no mention of any terrorist entities like Lashkar Taiba, इसके अलावा जैश ए मोहम्मद, ना ही यहाँ पर ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की बात नहीं हुई। Ahead of Putin's visit India has clear the long pending, ये तो आपको मैंने बता दिया ए के टू जीरो थ्री यहाँ पर जो राइफल्स हैं उसकी डील यहाँ पर फुलफिल हो चुकी है। बाकी हो सकता है कि यहाँ पर 200 twin engine Kamov 226 T light helicopters को जो डील पेंडिंग है वो भी यहाँ पर हो जाए। तो the two sides are also likely to finalise the number of defence procurement proposal, जिसमें एक प्रपोजल ये है Kamov 226 T light helicopters के। बाकी यहाँ पर दोनों कंट्रीज कोशिश करेंगे 50 बिलियन डॉलर का ट्रेड हो बाई 2025। तो यहाँ पर 50 बिलियन डॉलर की ट्रेड की बात की गई है 2025 तक।
अब यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि नागालैंड में यहाँ पर जो आसाम राइफल्स हैं उनसे काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन में सिविलियंस की डेथ हो गई। यहाँ पर मैंने आपको एक ट्राइब बताया था कॉनेक ट्राइब। तो with a population of रफली 3 lakh the area inhabited by the Konyaks extended into Arunachal Pradesh. तो यहाँ पर जो कॉनेक ट्राइब है वो सिर्फ नागालैंड में ही नहीं रहते हैं, वो लोग अरुणाचल प्रदेश में भी रहते हैं और इनकी कुछ पॉपुलेशन म्यांमार में भी है। ये लास्ट ट्राइब थे जिन्होंने यहाँ पर हेड हंटिंग की प्रैक्टिस को छोड़ा था। तो Konyaks were the last to give up the practice of head hunting. Head hunting का मतलब ये है कि एनिमीज का जो गला है उसको काट देना, तो severing heads of enemies after attacking rival tribes. Mon is the only district in Nagaland, तो ये हम नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर एक और ट्राइब का नाम दिया गया तांगकुल ट्राइब। तो ये तांगकुल ट्राइब कहाँ की है? तो मणिपुर की है। तो मणिपुर ओरिजिन तांगकुल ट्राइब। बाकी यहाँ पर कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे चलते हैं। ये पाकिस्तान की इकॉनमी का स्टेट कैसा है ये हम डिस्कस नहीं करेंगे। उनके इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो चुका है, बाकी उनके यहाँ जो फॉर-, फोरेक्स है वो उनके डिप्लीट हो रहे हैं, करेंसी डिवैल्यू होती जा रही है। इन्होंने सऊदी अरेबिया के साथ एक डील भी की है, तो हम डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर जो बिग बिजनेसेस हैं वो अब ट्रस्ट बनाते हैं, मतलब विल को साइन नहीं कर रहे हैं वो लोग, अब ट्रस्ट बना रहे हैं। तो ऐसा क्या रीज़न दिया गया कि विल क्यों नहीं बनाते हैं, अब ट्रस्ट क्यों बनाते हैं। Prominent business families that run empires such as Reliance Industries Group and the Shriram Group have been in the news recently for the plans to set up trust to ensure smooth transition of assets. तो वो इसीलिए ट्रस्ट बनाते हैं ताकि जो उनके एसेट्स हों, जो उनका बिजनेस है, वो आसानी से जो उनको हेयर्स उसमें ट्रांसफर हो सके। तो this is primarily to avoid कि कोई भी लीगल बैटल ना हो, क्योंकि यहाँ पर विल के चलते लीगल बैटल्स हो जाती थी, लेकिन अगर ट्रस्ट है तो उसके चलते यहाँ पर कोई भी लीगल बैटल नहीं होती। अब ट्रस्ट क्या होता है? तो ट्रस्ट एक फिड्यूशरी रिलेशनशिप होता है। इसमें तीन पार्टीज होती हैं, एक तो ट्रस्टर होता है, एक बेनिफिशियरी होता है और एक ट्रस्टी होता है। ट्रस्टर वो होता है जो कि अपने एसेट्स को ट्रांसफर करता है। अब ये जो ट्रांसफ़र किया जाता है एसेट्स को, ये यहाँ पर ट्रस्टी को किया जाता है और ट्रस्टी जो है वो मैनेज करता है ट्रस्ट को जब तक वो यहाँ पर बेनिफिशियरी को ट्रांसफ़र नहीं हो जाता है। तो trust is a fiduciary relationship in which one party called a trustor transfers an asset property to another party called a trustee. तो यहाँ पर जो ट्रस्टर है वो ट्रस्टी को यहाँ पर जो भी एसेट है उसको ट्रांसफर करता है, जो ट्रस्टी है वो यहाँ पर एसेट को मैनेज करता है on the behalf of the beneficiary. तो यहाँ पर अल्टीमेटली जो भी ये प्रॉपर्टी है ये बेनिफिशियरी के पास जाने वाली होती है, लेकिन बीच में जो टाइम होता है उसको यहाँ पर कौन मैनेज करता है? तो ट्रस्टी उस समय यहाँ पर प्रॉपर्टी को मैनेज करता है। अब विल और ट्रस्ट में क्या फ़ायदा है, लोग ट्रस्ट क्यों क-, बनाते हैं एज कंपेयर टू will? तो traditionally what the general law provides is the will system. However will is not a permanent instrument, even if it is registered when the person is living. ये जो विल है इसको आखिरी मिनट तक बदला जा सकता है। अपार्ट फ्रॉम दिस, विल तब तक फंक्शनल नहीं होता जब तक इंसान जिंदा है, तो इंसान के मरने के बाद यहाँ पर विल फंक्शनल होता है। तो will takes place effect only after the demise of someone. The will has no value till the time the person is alive. लेकिन यहाँ जो ट्रस्ट है, ये ट्रस्ट तब भी फंक्शनल हो सकते हैं जब यहाँ पर जो इंसान है वो जिंदा होता है। और trust structure can be given effect while you are living and you have a control over how circumstances pan out. इसके अलावा जो टैक्स इंप्लीकेशंस, इसमें टैक्स नहीं देना पड़ता, ना ही यहाँ पर ट्रस्टर को, ना ही यहाँ पर बेनिफिशियरी को। तो very broadly the transfer of assets to a trust in which your family members are the beneficiaries are not taxable at either end. तो यहाँ पर जो बेनिफिशियरीज है उनको भी टैक्स नहीं देना पड़ता है अगर यहाँ पर ट्रस्ट सेटअप कर लिया जाता है। इसीलिए यहाँ पर जो ज़्यादातर बिजनेस है वो ट्रस्ट सेटअप करने की कोशिश करते हैं। आगे चलते हैं हम।
यहाँ पर कल मैंने आपको बता दिया था इंडोनेशिया में सेमेरू सेमेरू वॉल्केनो का इरप्शन हुआ है। बाकी म्यांमार में जब से कू हुआ है तो लगभग तेरह सौ लोगों को यहाँ पर मारा जा चुका है। यहाँ पर मास प्रोटेस्ट जो है म्यांमार में तो मास प्रोटेस्ट नहीं हो रहा है, अब यहाँ पर हो रहा है फ्लैश मॉब प्रोटेस्ट। अब मास प्रोटेस्ट में तो एक साथ बहुत सारे लोग प्रोटेस्ट करते हैं, लेकिन जो फ्लैश मॉब प्रोटेस्ट होते हैं इसमें कम कम लोग थोड़ी थोड़ी जगह पर प्रोटेस्ट करते हैं। लेकिन अब जो आर्मी है वो बेसिकली यहाँ पर जो फ्लैश मॉब प्रोटेस्ट है उसको भी बंद करने की कोशिश कर रही है और यहाँ पर बहुत सारे लोगों को मार दिया गया बाय द आर्मी. जो हिजबुल्ला है तो लेबानीज मिलिटेंट ग्रुप है हिजबुल्ला, ये तो आपको पता ही होगा। आगे चलते हैं। हो सकता है आने वाले टाइम में जो इन्फ्लेशन है वो फोर टू सिक्स परसेंट के बीच में आ जाए। तो near term retail inflation is likely to remain. यहाँ पर जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का टारगेट है फोर टू सिक्स परसेंट, उसके बीच में इन्फ्लेशन रह सकता है। अब यहाँ पर ओमिक्रॉन वेरिएंट आने वाला है, मतलब आ ही गया है ओमिक्रॉन वेरिएंट, अभी इंडिया में नहीं आया है। अब ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से हो सकता है इकोनॉमिक रिकवरी हॉल्ट कर जाए, लेकिन उसके बाद भी जो आरबीआई है वो यहाँ पर अपने अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी इंस्टेंस से हो सकता है यहाँ पर कैलिब्रेटेड टाइटनिंग की तरफ चला जाए। तो ये सिर्फ अभी यहाँ पर लाइकलीनेस है, क्या हो सकता है क्या नहीं, तो ये पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी यहाँ पर एवरग्रैंड क्राइसिस के बाद ये जो चाइना के डेवलपर्स हैं यहाँ पर असेट बैक सिक्योरिटी को इशू कर रहे हैं। आज के न्यूज़पेपर में सिर्फ इतना ही। एक हाँ एक फेस्टिवल और है जो कि हम पढ़ लेते हैं, जो कि है हनुक्का। हनुक्का किसका फेस्टिवल है? तो जूइश फेस्टिवल ऑफ लाइट्स। तो ये यहाँ पर ज्यूज़ का फेस्टिवल हनुक्का। अब हनुक्का क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? तो Hanukkah commemorates both the 164 BC rededication of the second temple in Jerusalem. तो ये जो टेम्पल इसको डेसिक्रेट कर दिया गया था बाय द सेलूसिड एम्पायर, फिर इस टेम्पल को रीडेडिकेट किया गया था, इस वजह से भी सेलिब्रेट किया जाता है। और दूसरी वजह से ये जो जूइश पीपल को यहाँ पर हार्श रिप्रेशन झेलना पड़ा था, तो इस रिप्रेशन के बाद वो उनको रिलीजियस फ्रीडम मिला था। तो यहाँ पर दो रीजन है जिसकी वजह से हनुक्का फेस्टिवल मनाया जाता है। तो पहला ये जो सेलूसिड एम्पायर ने यहाँ पर डेसिक्रेट कर दिया था टेम्पल, तो उसको रीडेडिकेशन हुआ था। और दूसरी बात यहाँ पर रिलीजियस फ्रीडम मिला था जूइश पीपल को, जिसकी वजह से हनुक्का फेस्टिवल जो है सेलिब्रेट किया जाता है। तो आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आया। If you like the video then please like share and subscribe. Thank you and have a nice day.